जय माता दी गाइस, कैसी है हमारी यूट्यूब फैमिली? आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे, खुश होंगे, अपनी ज़िंदगी मस्त होंगे, माता रानी सबको खुश रखें। सो गाइस, सुबह के साढ़े छः बज रहे हैं, माँ भगवती की पूजा भी हो गई, सुंदरकांड का पाठ भी हो गया और दिन है आज सैटरडे और डेट है तेरह जनवरी। और आज ना सुबह से ही हमारे छोटे वाले भैया का फ़ोन आ गया था, बोल रहे थे हैप्पी तिलैया, क्योंकि गाइज आज ही के दिन ना हमारे यहाँ तिलैया मना ली गई हैं। और भैया बोल रहे थे कि सुबह से ही हमारे यहाँ दाल पीसी जा रही है, दीदी आ नहीं रहे हो। हमने कहा भैया इस समय लखनऊ में इतनी ठंडी है, अभी बाहर इतना कोहरा है और कैसे हैं, तो हमारी भी नींद खुल गई थी। तो हमने सोचा जल्दी से पूजा पाठ वाले काम भी कर लेते हैं, अपने काम भी शुरू कर देते हैं, क्योंकि करना तो हम ही लोगों को है, चाहे नौ बजे करें चाहे चार बजे करें। तो यहाँ पर हमने किचन में भी काफ़ी तैयारी कर लिया था और आज हमको बनाना है राजमा, तो हमने राजमा भी बॉयल कर लिया है और राजमा के साथ ही हमने पांच आलू भी डाल दिया था छील करके, तो आलू भी हमारे अच्छे से बॉयल हो गए हैं। तो पहले इनको निकाल लेते हैं और प्याज वाला राजमा बनाएंगे, हमारे पतिदेव का कहना है सिंपल वाला राजमा ना बनाना, प्याज डाल करके बनाना, इसीलिए हमने प्याज भी काट लिया था। और देखिए पूजा पाठ में लगे हुए थे ना, इधर हमारा राजमा जलने से बच गया, यानी थोड़ी थोड़ी नीचे लग गया था। तो यहाँ पर हमारी प्याज भी अच्छे से भुन गई थी, इसी में प्याज में ही हमने मसाला भी डाल दिया था, एक चम्मच धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, जीरा पाउडर और थोड़ी सी गरम मसाला भी डाल दिए थे। इसी के साथ हम नमक भी डाल देंगे और कटा हुआ टमाटर भी हमने डाल दिया था। नमक के साथ ना अच्छे से गल जाएगा और थोड़ी सी पानी डाल करके ना ऐसे हम राजमा को घुमा लेते हैं। गाइस जला नहीं है, थोड़ी सी ऐसे लग रहा था। और जो हमने आलू भी बॉयल करके रखा था ना, उसको भी मैश करके इसी में डाल दिए हैं। आलू डाल करके अगर राजमा की सब्ज़ी बनाओ ना तो ज़्यादा टेस्टी बनती है और सही भी रहता है। हमारे पतिदेव भी नहा करके आ गए, वो भी जा रहे हैं पूजा करने के लिए। एक तरफ हमने रख दिया था चावल पकने के लिए। सो गाइज यहाँ पर हमारा राजमा पक करके तैयार है और पूजा पाठ होने के बाद हमारे पतिदेव किचन में भी आ गए हैं। तो फटाफट हम रोटियां भी सेंक लेते हैं और गौ माता का पहले निकालते हैं और इसके बाद पतिदेव को निकालते हैं। इसके बाद हमारे बहुत सारे ऐसे काम हैं, तो पहले देते हैं अपने चिड़ियों को चावल। और इस समय ठंडियों में ना तो चिड़िया भी बेचारी सुबह से चूँ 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 करती रहती हैं। और ये छोटे छोटे पौधे ना तो हमने अंदर रख लिया था, क्योंकि ठंडी में ना पौधे भी एकदम से हमारे बेजान रूखे से हो रहे हैं। और जैसे छोटे गमलों में पौधे हैं, जैसे कि हम एक दो पौधे ना हमने उसमें लगा रखा है, जो करवा चौथ में करवा लाते हैं उसमें भी लगा दिए थे। और छोटे छोटे ना ये कहाँ से हम ढूंढ ढूंढ करके लाते रहते हैं, कुछ तो हमने बोतल ही काट करके लगा दिया था, जो हमारी प्लास्टिक की बोतल होती है। और ये पानी ना हम जो कलश वाला पानी रहता है ना, जैसे पूजा में रखते हैं, और ये पानी को ना इधर उधर नहीं डालना चाहिए, तो वही पानी ना हम अपने पौधों में ही डाल देते हैं।
आज हमने सोचा कि अपने लिए भी थोड़ी सी टाइम निकाल लेते हैं, क्योंकि अभी बाहर ना बिल्कुल धूप नहीं है और जब तक धूप नहीं निकलती ना तो बाहर जाने की बिल्कुल इच्छा नहीं होती है। कपड़े भी हम बाहर के बालकनी में ही डाल देते हैं, ऊपर छत में भी नहीं जाते हैं, क्योंकि जब धूप नहीं निकलती तो कपड़े डालने का कोई मतलब नहीं है। तो हमने सोचा नेल पॉलिश ही लगा लेते हैं और कभी ना कभी अपने लिए भी थोड़ा बहुत टाइम निकालना चाहिए। वैसे भी इस समय ठंडियों में तो अपने हाथ पैर ना ऐसे ऐंठ जाते हैं कि कुछ भी काम करने की इच्छा नहीं होती है, ना तो अपनी बालों की केयर कर पाते हैं, ना तो अपने हम शरीर की केयर कर पाते हैं, लेकिन फिर भी थोड़ी बहुत तो टाइम निकाल केयर क्या ठंडियों में अगर एक बार आप कपड़े पहन लो ना तो फिर ऐसा लगता है कि अपने शरीर में ठंडे हाथ बिल्कुल ना जाएँ, इसीलिए कुछ भी केयर नहीं हो पाती। और गर्मियों में ये रहता है ना कि अपनी शरीर खुद अपने आप ही फिट रहती है। सो गाइज़ हम लोग ना ठंडी हो या गर्मी हो परेशानी तो होती ही है। और ठंडियों में एक फ़ायदा रहता है कि अगर आप कपड़े पहन लो तो पूरे दिन के लिए छुट्टी हो जाए। गर्मी में अगर एक बार कपड़ा पहनो और कुछ भी काम में लग जाओ ना तो पसीना से लथपथ हो जाओ, फिर मन यही करता है कि चलो नहा लेते हैं, नहाने के बाद दूसरे कपड़े पहनते हैं। तो बस यही है, गर्मी हो या ठंडी हो, हम बहनों को अपने काम तो करना ही करना। दूध वाले भैया भी आ गए थे तो हम दूध भी डाल देते हैं और उनको चाय भी दे देते हैं। और थोड़ी सी ना हमने अपने लिए मटर भी रात में ही भिगो दिया था पानी में, तो इसको भी ऐसे ही तवा में सिंपल तरीके से तल लेते हैं। थोड़ी सी इसमें नमक ही डाल देंगे।
आ जाइए आप लोग भी, हमारा मटर तल करके तैयार है और गर्मा गर्म अदरक वाली चाय भी बन गई है। तो चलिए चाय का आनंद लेते हैं। सुबह के ना साढ़े नौ से बज रहे हैं। सुबह चाहे जितनी जल्दी जल्दी हम करें, चाहे तीन बजे उठें चाहे चार बजे उठें, लेकिन अपना चाय पीने का टाइम ना यही हो जाता।
दोपहर के एक बज रहे हैं तो हम सेंक लेते हैं रोटी, बच्चों को भी दोपहर का भोजन करवा देते हैं। और कल के ब्लॉग में हमारी बहनों ने, आप लोगों ने बहुत ही प्यारे प्यारे कमेंट किया है। हमारी सब्सक्राइबर हैं कानपुर से, उन्होंने कमेंट किया है कि दीदी हमारे यहाँ भी तिलैया वाला त्यौहार मनाया जाता है, तो हमारे मायके में तो आज ही मना लिया गया है तिलैया वाला त्यौहार, लेकिन हम ना कल मनाएंगे, कल हम बनाएंगे मुगौड़े। और इकट्ठे देखिए ना हमारी तीन चार घड़ियों के, यानी जितने कमरों में हर जगह लगी थी, सबके सेल इकट्ठे ही ख़त्म हो गए हैं।
तीनों घड़ी के सेल ख़त्म हैं, बच्चों को कहते हैं तो लेकर के आते हैं सेल। धूप का नज़ारा देखते हैं, आज ना धूप बहुत ही कम है। बच्चे अभी भोजन कर रहे हैं, यहाँ जा रहे हैं झाड़ू लगा लेते हैं और हम सोच रहे हैं उस मकान में भी जाते हैं झाड़ू लगा लेते हैं, क्योंकि झाड़ू लगा लो ना तो धूल इकट्ठा नहीं होने पाती है। और नहीं झाड़ू अगर एक हफ्ते झाड़ू नहीं लगाने वहाँ जाते हैं ना तो पूरी धूल ना पूरे मकान में इकट्ठा हो जाती है। फिर बस यही मन करता है कि पाइप लगाओ और धुलाई कर दो। धूप भी नहीं है जाते। कितना सुंदर ना गुलाब का फूल निकला हुआ है ऊपर के गमले में, बहुत ही अच्छा लग रहा है। कृष्णा चलोगे हमारे साथ?
अरे थोड़ी देर में नहीं बेटा, अभी चलो। एक बज रहे हैं, तुरंत टाइम हो जाएगा। फिर साढ़े तीन, चार बजे ना, फिर मन नहीं करता है कि झाड़ू लगाओ, यही टाइम है। डेढ़ दो बजे तक झाड़ू लगा लेते हैं तो बैठते नहीं, पहले यहाँ जल्दी झाड़ू लगा।
इस समय ना ज़ोर तोर से चल रही हमारी सासू माँ की यानी कुंभ मेले में जाने की तैयारियाँ। तो डेली के ना उनके ऐसे ही काम हैं, कभी कुछ छत में ये डालना है, कभी वो डालना है। जैसे कि कल तो सिंघाड़ा कूट करके डिब्बे में रख दिए और रामदाना उसको धूप में डालना और कुछ डिब्बों में काफ़ी सामान रखा हुआ है, चने की दाल है और तिल वगैरह है। तो हम सोच रहे हैं सब ले करके जा रहे हैं, छत में डाल देते हैं। थोड़ी थोड़ी धूप भी निकल आई हुई थी, लेकिन इस समय ना मंकी इतना आते, इतना परेशान करके रखे हैं। हम अपना लखनऊ ना इस समय ना चित्रकूट धाम हो गया है, इतने मंकी आते हैं कि अगर उनको कुछ भी खाने पीने को भी नहीं मिलता है ना तो ये टीनों में हर जगह और यहाँ पर झगड़ा भी करने लगते हैं। तो वही सासू माँ बोल रही हैं कि जब तक धूप में पड़ा रहे थोड़ी सी देख लेना तो हम चारों तरफ़ देखते भी जा रहे हैं और इसको घुमा घुमा करके थोड़ी धूप दिखा करके ना अभी आधे घंटे धूप में सब पड़ा रहेगा। बाजरा है, जुंडी है और इसका ना आटा बनवा करके वहाँ ले जाएँगी। हमारे इलाहाबाद वाले चाचा जी हैं, यानी सासू माँ के देवर जी हैं तो ये वाले आटे की ना रोटियाँ बहुत पसंद करते हैं। और गाइज़ हमको भी बहुत ही पसंद है ये वाली रोटी, लेकिन हमको ना यहाँ चूल्हा नहीं मिलता है। अपने मायके जाते ना तो चूल्हे की रोटी खाते, लेकिन इस बार ना ठंडी में हमको वो भी नहीं नसीब हुआ है अपने मायके जाना।
हाँ कुछ बहनों से मुलाकात हुई है, सबके भाव ना बहुत ही अच्छे हैं।
माता दी।
सब लोग जय माता दी बोल रहे हैं।
जय माता दी ऑल ऑफ़ you.
तो गाइस सबसे, सब बहनों से मिल करके ना हमको बहुत ही खुशी हुई और यहाँ पर हम आए हुए हैं माँ मतलब भिक्षा मांगने के लिए आए हुए हैं। तो सब बहनों से मिल करके अपार खुशी है, खुशी का कोई वही नहीं है मतलब सबके भाव बहुत अच्छे हैं।
एक ही बात तो कही कि जब तक बात के
हंड्रेड स्टैंडिंग में भी अब उस दिन आपको अब हमारी फ्रेंड सर्किल में है हमारी ठीक है बेटा सॉरी क्या कोई बात नहीं है हैं?
देखो।
सब कितने अच्छे भाव हैं, सब कोई बहुत अच्छा है।
अरे आप ही लीजिए ना।
हाँ।
अरे लीजिए। खिलाना नहीं तो झूला हिलाना नहीं।
सॉरी बोला उसने है? हमने कहा।
आज ना हम पाँचों लोग निकल लिए हैं, यानी तीनों बच्चे और मीना हम, और इन लोगों को ना तो यहाँ पर हम मकान में भेज दिए थे और हम अपनी बहनों से मिलते मिलाते भिक्षा मांगते हुए यहाँ पर आए हुए हैं। तो मीना को भी यहाँ पर बहुत ही अच्छा लगा, एकदम से ना भी खुला खुला सा है तो अच्छा लगता भी है और थोड़ी आज का मौसम भी सही था तो हमने कहा त्यौहार है, चलो यहाँ के झाड़ू पोछा वाले भी अपने काम कर लेते हैं और बच्चों को भी थोड़ा घूमना हो जाएगा और बच्चे अपना छत में भी आ करके धुआँ चौकड़ी लगा रहे यानी खेलना शुरू कर दिए हैं। और हम अगर तीसरी मंजिल के छत में आ जाते हैं ना और नीचे को ज़रा सा भी देखते हैं ना तो पता नहीं क्यों सर हमारा घूमने लगता है। तो वही हम बच्चों से बोल रहे हैं कि हम सोच रहे हैं कि जब हम कभी बॉम्बे जाएँ तो फ़्लाइट से जाएँ, लेकिन अगर फ़्लाइट में बैठेंगे ना तो ऐसे अगर हम कुछ भी देखेंगे ना तो ऐसे हम हमारे साथ होने लगेगा। तो बच्चे हमारे हमको समझा रहे हैं कि अरे माँ ऐसा कुछ भी नहीं होगा, क्योंकि गाइज़ अभी तक ना हम फ़्लाइट में नहीं बैठे हैं और पतिदेव तो काफ़ी बार हमको बोले कि जब भी बॉम्बे जाओ तुम फ़्लाइट से ही जाओ, लेकिन हम ही नहीं जाते क्योंकि हमको ना अंदर से पता नहीं क्यों ऐसे अभी डर जैसे लग रहा है। वैसे हमारी देवरानियाँ भी समझाती हैं कि दीदी बिल्कुल ना डरिए, अगर आप एक बार बैठ जाओगे ना तो आपको बिल्कुल पता ही नहीं चलेगा कि आप फ़्लाइट में बैठे हुए हैं। तो बस इसी तरह की हम सबकी बातें भी चलती जा रही थी और अपने काम भी शुरू थे। सो गाइज़ हम आ गए हम नीचे के हॉल में और यहाँ पर ना काफ़ी पेंट वाली बाल्टियाँ भी पड़ी हुई थी। तो यहाँ पर हम दोनों लोग पहले साफ़ कर लेते हैं, पूरे हॉल की भी धुलाई कर लेते हैं और वैसे भी त्योहारों में अपने मकान की, ये मकान की साफ़ सफाई, वो मकान की साफ़ सफाई, तो ये अपने झाड़ू पोछा वाले काम तो हमेशा होते रहते हैं। और आप लोग ये मत कहिएगा कि दीदी हमेशा अपने झाड़ू पोछा वाले काम ही दिखाते रहते हो। सो गाइस जो हम करते हैं वही दिखाते हैं, कोई दिखावटीपन हमारे अंदर नहीं है। और हमारी बहनें, हमारी भतीजियाँ, आप लोग अपनी बुआ का पूरा साथ दीजिए, आप लोगों के साथ की प्यार की बहुत ही ज़रूरत है। तो यहाँ पर अपने हमने काम कर लिया। अब बाहर की बालकनी में यहाँ पर बच्चों ने धुलाई कर दिया था तो हम वाइपर से यहाँ का भी पानी खींच देते हैं। ठंडी तो काफ़ी है और हम दोनों देवरानी जेठानी को एक परेशानी हो जाती है, अगर पानी के हम ज़्यादा काम कर लेते हैं ना तो उंगलियों में हमारे स्वेलिंग भी आ जाती है। लेकिन कोई बात नहीं, सब अपने काम तो करना ही पड़ता है। इसके बाद वहाँ के काम करने के बाद ना अब चल रहे हैं अपने यहाँ मकान में देखते हैं और बच्चे कह रहे हैं माँ कुछ ले लो यहाँ से। हमने कहा हम लोग नहीं लेते हैं, पापा जी आएंगे ना शाम को तो कुछ ना कुछ उन लोगों से मंगवाएंगे, क्योंकि अगर बच्चे सब काम करते हैं ना तो करें माँ पार्टी होना चाहिए, बच्चों को पार्टी तो बहुत ही ज़रूरी है और अच्छा भी लगता है, यही अपनी खुशी है। सो गाइस शाम के आठ बज रहे हैं और यहाँ पर देखिए ये भी आ गए थे और इनको ना हमने फ़ोन ही कर दिया बच्चों के लिए ले करके आइएगा। तो जब बच्चों की इच्छा होती है ना तभी ले करके आते हैं। वैसे भी अब बच्चे बाहर की चीज़ें बहुत ही कम कर दिए हैं, बस हफ्ते में तो एक दिन इन लोगों को चाहिए ही चाहिए। और देखिए क्या मंगवाए हैं आप लोगों से खुद ही बताएंगे।
क्या मंगवाया मनु?
मेरे को तो नहीं लिया।
क्यों मनु क्या आया है ये?
हाँ ले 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 ले।
कृष्ण दरवाजा बंद।
चिली पटेटो और चाउमीन गाइस आप लोग भी खाइए और मौज मनाइए। मेरे पापा आप सबके यहाँ बढ़िया फ्री में। अब कौन सा है?
फ्री में बांटेंगे।
यही वाला मैं तेरे इसी हाथ पे पकड़ा रहा हूँ। देख ले इसमें बिल्कुल तेल नहीं लगा।
यही है।
क्यों गोविंद टेस्टी है?
मामा? हाँ बहुत गाइस मेरे पापा आप सबके फ्री में ही बांटेंगे।
अभी तो खा। <laughs>
क्यों पापा?
फोन रख दो मनु, फोन
अरे मम्मा।
फोन देख के नहीं खाया जाता।
अरे मम्मा मम्मा मम्मा। हो गया मम्मा इनका तो।
मनु सेठ है।
आप लोगों को भी बुला रहे हैं, रात का डिनर इनके साथ करिए आप लोग भी।
लोग ठंडियों में ज़्यादा बड़ा कि पेट हो जाता है क्या?
हाँ हाँ।
हैवी वाला।
Bye bye.
Good night, सुबह मिलते हैं गाइस।
Good night जय माता दी। सुबह मिलते हैं bye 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 bye.
Bye guys.